इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Aerocort Rotacap का इस्तेमाल दमा, सांस की घरघराहट और सांस की तकलीफ के इलाज में किया जाता है। यह वायु मार्ग की मांसपेशियों को आराम देता है और सांस लेने में आसान बनाता है। आपका डॉक्टर आपको बताएगा कि आपको कितनी बार अपने इन्हेलर का उपयोग करने की आवश्यकता है। यह महत्वपूर्ण है कि आप अपने अस्थमा को प्रभावी ढंग से नियंत्रित करने के लिए आवश्यक न्यूनतम खुराक लें। इस दवा का प्रभाव कुछ दिनों के बाद ध्यान देने योग्य हो सकता है, लेकिन कुछ हफ्तों के बाद ही अधिकतम तक पहुंच जाएगा। प्रभावी होने के लिए इस दवा का नियमित रूप से उपयोग किया जाना चाहिए, इसलिए इसे लेते रहें, भले ही आपको कोई लक्षण न हो। इसका मतलब है कि यह अपना काम कर रहा है। यदि आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपका अस्थमा खराब हो सकता है। इसका उपयोग अचानक अस्थमा के दौरे से राहत पाने के लिए नहीं किया जाना चाहिए। यदि अस्थमा का दौरा पड़ता है तो अपने त्वरित राहत इन्हेलर रिलीवर का उपयोग करें। इस दवा से लाभ प्राप्त करने के लिए आपको यह सुनिश्चित करने की आवश्यकता है कि आपको अपनी इन्हेलर तकनीक सही लगे, अन्यथा यह भी काम नहीं करती है। सबसे आम दुष्प्रभाव आवाज़ की गड़बड़ी, गले में खराश, मुंह के फंगल संक्रमण, श्वसन पथ के संक्रमण, सिरदर्द और मांसपेशियों में ऐंठन है। यदि आपको ये मिलते हैं तो इसे लेना बंद न करें, बल्कि अपने डॉक्टर से बात करें। आप अपने मुंह और गले को पानी से धोकर या अपने इन्हेलर का उपयोग करने के बाद अपने दांतों को ब्रश करके इनमें से कुछ लक्षणों को रोकने में मदद कर सकते हैं। अन्य दुर्लभ दुष्प्रभाव हैं जो गंभीर हो सकते हैं। अपने डॉक्टर से बात करें यदि आप उनके बारे में चिंतित हैं। सामान्य तौर पर आपको उन स्थितियों से बचने की कोशिश करनी चाहिए जो आपके अस्थमा को खराब करती हैं। आपके ट्रिगर और धूम्रपान न करने का प्रयास करें। यदि आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं तो अपने डॉक्टर से पूछें कि क्या यह दवा लेना सुरक्षित है। इसे लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आपको किडनी या लीवर की कोई बीमारी है, ताकि आपका डॉक्टर आपके लिए उपयुक्त खुराक लिख सके। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।